दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्यारे सा यूट्यूब चैनल में। आज जो नज़ारा देख रहे हैं, हमारे गांव से ही कुछ दूर पर ये शहर पड़ता है। वहाँ पे जो है हर शनिवार को कहा जाता है कि एक मेला लगता है, जो कि पहले ठंडा के मौसम में लगता था, जो हर दिन रहता था, जिसे मीना बाज़ार के नाम से हम लोग जानते थे। तो आज भी यहाँ शहर Goh में जो है भाई खास करके एक मेला लगा हुआ है, जो कि कहा जाता है कि हर Saturday को देखने को मिलता है। तो आज किसी ज़रूरी काम से जो है इसी रास्ते से गुजर रहे थे, तो हमने देखा कि भाई बहुत ही बेहतरीन नज़ारा जो है बगल में देखने को मिल रहा है। तो थोड़ा चल करके जो है यहाँ का व्यू ले लेते हैं कि इस तरह से यहाँ कितने जो है व्यक्ति मौजूद रह रहे हैं और कौन-कौन सा मतलब जो है यहाँ पे वस्तु उपलब्ध है जिससे हम लोग जो है मेला का आनंद ले सकते हैं। तो जो कि आप लोग सामने नज़ारा देख रहे हैं, कितना बेहतरीन नज़ारा है। यहाँ पे जो है घोड़ा वाला जो है <laughs> खास करके एक जो है झूलना बनाया हुआ है, जो कि घोड़े पर बच्चा छोटा-छोटा बैठता है और इसी को जो है क्या करते हैं कि गोले गोले जो है घुमाते हैं और बच्चों को बहुत आनंद महसूस होता है खुद से। देखिए जो कि हम जो है आप लोग को थोड़ा घुमा करके दिखा देते हैं कैसे घूमता है। यहाँ पे अभी कोई है नहीं स्टाफ की आप लोगों को बताएं। तो इस तरह से देखिए घुमाने के बाद जो है इस तरह से घूम रहा है। इधर हमारे सुशील जी आए हैं साथ में, जो कि हमारे स्कूटर पे ही थे। तो देख लेते हैं और आगे चल कर के। ये जो आप लोग को तो सामने जो देख रहे हैं, ख़ास करके क्या नज़ारा का व्यू है, आप लोग समझ नहीं पा रहे होंगे। और ये है हमारा मेला के अंदर का जो नज़ारा है, जो कि आप लोग समझ रहे होंगे। भीड़ तो कुछ एक ख़ास है नहीं अभी, क्योंकि हम जो है दिन में आए हैं और वो भी लगभग बारह बजे के करीब जो है यहाँ पे हम उपस्थित हैं। तो देख रहे होंगे मेला में जो है कई तरह के जो है सामान आप लोगों को देखने को मिल रहे होंगे, जो कि आप लोग जो है नॉर्मल दुकान पे नहीं देख पाते हैं। और यहाँ का व्यू ही अलग है। खिलौने देखिए, छोटे बच्चों के लिए कितना अच्छे अच्छे खिलौने हैं। और यहाँ पे जो है आप लोग देख रहे होंगे बर्तन है, स्टील का बर्तन, जो कि आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। और इस तरह से जो है मेला का जो है व्यू देखने को मिल रहा है। तो आप लोग समझ सकते हैं इसका अंदर कितना अच्छा से सजावट है और इसी में जो है लोग कितना सामान बेच पाते होंगे, आप उम्मीद नहीं कर पा रहे होंगे, क्योंकि जो है भाई कम ए, यहाँ पे भीड़ होने के कारण भी जो है देख रहे होंगे यहाँ पे लोग जो है ठहर रहे हैं और देख रहे हैं सामान को, और एक्चुअल में पसंद आएगा तो ख़रीद भी लेंगे। और <laughs> क्या कहें, देख रहे होंगे कितना बेहतरीन बेहतरीन जो है खिलौना यहाँ पे है, जो कि बहुत ही बेहतरीन लग रहा है। और हम जो है इनसे एक वस्तु का जो है रेट पूछे, जो कि हमारा जो है ये बता रहे हैं कि रेट जो है कितना लगेगा। और अपना काम कर रहे थे तो हम भी थोड़ा आ करके जो है जानकारी ले लिए। और इस तरफ जो है ए, ए, क्या है आप लोग खुद से देख रहे होंगे। अब चलिए जो है थोड़ा आगे का भी नज़ारा देख लेते हैं इस मेला में क्या क्या है। तो ये रहा है आप लोगों को कहा जाता है कि इस तरफ जो है आप लोग देख रहे होंगे यही पूरा जो है बड़ा नज़ारा था। और हम लोग जो है इस तरफ आ गए हैं, जो कि इसको ब्रेक डांस के नाम से लोग जानते हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन नज़ारा होता है। यहाँ पे देख लीजिए ये ब्रेक डांस जो हर तरफ घूमता है। हम तो मेला में जाते हैं तो सबसे पहले इसी पे जो है चढ़ते हैं, बहुत ही बेहतरीन आनंद आता है। हर तरफ जो है गाड़ी को घुमाता है और कुछ अलग भी होता है। अपना दोस्त के साथ भी रहिएगा तो आप उसे धर नहीं पा सकते हैं, क्योंकि हर तरफ से जो है इसका जो है घुमावदार होता है, तो इसको ब्रेक डांस के नाम से जानते हैं। और आगे जो देखिए ये जो है झूलना है, इसको आप लोग कभी ज़रूर आनंद लिए होंगे। ये झूलना पे जो है कई लोग चढ़ते हैं और यहाँ का टिकट जो है तीस रुपया बताया जा रहा है, जो कि आप लोग सामने देख रहे हैं। और यहाँ से टिकट खरीदिए और जा कर के जो है झूलना पे चढ़िए। और ये तो घोड़ा वाला पहले ही दिखाएं, ये जो है दूसरा घोड़ा वाला है, यहाँ पे लोग भी उपस्थित हैं जो कि। और ये जो हमारा है भाई एक ट्रेन है। <laughs> ट्रेन क्या अजीब सा ट्रेन है, इस पे बैठने का तजुर्बा अलग होगा, है कि ना। ऊपर से देखने में सबको मज़ा आता होगा। और इस तरफ जो है टिकट काउंटर के बाद जो है भाई आप सीढ़ी पे चढ़िए और यहाँ पे जा कर के बैठ जाइए। और बैठने के लिए आपको जो है यहाँ से टिकट लेना ज़रूरी होता है, क्योंकि बगल में है। और चाट वगैरह और खाने का भी सामान जो है यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। तो चलिए बढ़ते रहते हैं और इसका जो है नज़ारा आप लोगों को दिखाते रहते हैं कि हमारा जो है किस तरह का जो है इसका लुक है। तो एक व्यक्ति थे जो कि मतलब बोल रहे थे कि सबसे अच्छा जो है हमको यही ट्रेन वाला जो है स्टेटस लगता है। तो आप लोग को कैसा लगता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और चलिए आगे भी देख लेते हैं, जो कि शुरुआत में आए थे जिस तरह आप आप लोगों को देखने को मिल रहा था कि एक नाव की तरह जो है मतलब बनाया गया था और इसमें भी लोग जो है आनंद ले रहे थे। आ, तो या ये यहाँ पे आ गए हैं जो कि ये नाव वाला ही है। ये यहाँ से टिकट काउंटर देख लीजिए, टिकट यहाँ भी लगता है कि बीस रुपया चल रहा है, जो ये साहब से पूछे। और वहाँ जो है सामने का नज़ारा देख लीजिए, देखिए वहाँ पे लोग जो है बैठे हुए हैं। और ये जो है नाव सर्कुल क्या करता है, ऑक्सीलरेटरी मोशन में मतलब मूव करता है। और वहाँ पे लोग जो है अभी भी बैठे हुए हैं। यहाँ बुकिंग काउंटर आप लोग देख ही रहे होंगे। तो कितना बेहतरीन लगता है एक मेले का सीन जो है कुछ अजीब होता है, जो कि उस तरफ ट्रेन चल रहा है, जो कि आप लोग देख ही रहे थे, पहले ही दिखाएं। और यहाँ का नज़ारा कुछ अजीब सा है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग यहाँ ज़रूर पधारिए।